हेलो फ्रेंड, मैं हूं Tabish खान, आप देख रहे हैं हमारा channel SKill India with Tabish. आज मैं आपके लिए लेके आया हूं ऐसे टॉपिक पर वीडियो जिसमें हम बात करेंगे यहाँ पर how to start sweet shop. आप अपनी मिठाई की दुकान कैसे ओपन कर सकते हैं इसके बारे में बताऊंगा मैं आपको इस वीडियो के अंदर पूरा डिटेल में। दोस्तों, अपना वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट करना चाहूंगा, अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हैं तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, साथ में बेल आइकन को जरूर दबाएगा ताकि इसी तरीके की जितने हम वीडियो ला रहे हैं उनके नोटिफिकेशन आप तक पहले से पहले पहुंच सके। चलिए फ्रेंड, देर ना करते हुए अपने वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, अगर आप मिठाई का बिजनेस करने की सोच रहे हैं तो मैं आपको बताना चाहूंगा इस बिजनेस के अंदर बहुत ही ज्यादा ग्रोथ ही ग्रोथ है। ये बिजनेस हमेशा अप में रहता है, इस बिजनेस के डाउन होने के चांस बहुत कम रहते हैं। अगर आप इस तरीके का कोई भी बिजनेस करना चाह रहे हैं तो इसमें बहुत ज्यादा फायदा ही फायदा रहेगा। तो मैं आपको बताना चाहूंगा कि जब भी किसी हमारे घर में या आपके घर में या कहीं पर भी किसी के घर में कोई खुशी का प्रोग्राम होता है, शादी होती है, बर्थडे पार्टी होती, कोई एग्जाम पास करता है या फिर किसी की जॉब लग जाती है, तो फिर वहां पर एक ही नाम होता है, मिठाई। आपको मैं बताना चाहूंगा, किसी घर में या फिर कहीं पर भी कोई भी खुशी का फंक्शन हो या फिर दिवाली है, होली है या फिर ईद है, किसी भी तरीके का कोई भी फेस्टिवल हो, तो वहां पर सबसे पहला नाम होता है मिठाई। आप किसी के यहाँ पर जाते हैं तो आप मिठाई लेकर जाते हैं, तो आप इस तरीके से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मिठाई की कितनी ज़्यादा डिमांड और सप्लाई होती होगी। तो अगर आप इस तरीके का कोई भी बिजनेस करेंगे मिठाई से रिलेटेड तो आपका चलने का कितना ज़्यादा चांस रहेगा। दोस्तों, मैं बताना चाहूँगा इस बिजनेस में बहुत ज़्यादा ग्रोथ है। आप मिठाई का बिजनेस स्टार्ट करने की सोच रहे हैं तो फिर आपके पास एक अच्छा सा business plan होना चाहिए जिससे कि आप अपने जो भी मिठाई की शॉप ओपन कर रहे हैं वो अच्छे से स्टार्ट कर सकें और इसमें आप फ़ायदा उठा सकें। तो मैं आपके लिए एक business plan लेके आया हूँ, इसमें मैं आपको सारी स्टेप बाय स्टेप बताऊंगा कि आपको क्या-क्या करना होगा और किस सावधानियों के साथ अपना आप बिजनेस स्टार्ट करते तो यहाँ पर आपको फ़ायदा होगा। दोस्तों, मैं आपको सबसे पहले बता दूं कि जो भी आप मिठाई की दुकान अपनी रख रहे हैं, अगर आपको खुद काम आता है तो अच्छी बात है, अगर नहीं आता तो आप हलवाई रख सकते हैं। आपको हलवाई हमेशा ऐसा रखना है, चाहे भले वो थोड़ा पैसे ज़्यादा ले, लेकिन आपको ऐसा हलवाई रखना है जो पहले से एक्सपीरियंस हो, जिसके पास अच्छी अच्छी मिठाई बनाने का। तो अगर आप ऐसा हलवाई रखते हैं और वो अच्छी मिठाई बनाता है और कस्टमर एक बार में चख के देखता है, उसको समझ में आ जाती है, तो वो अच्छे से आपको ऑर्डर देगा और आगे भी आपके साथ जुड़ा रहेगा। तो इसलिए आपको हलवाई भी बहुत ज़्यादा देख कर और सोच समझ के रखना होगा अपनी शॉप के ऊपर। दोस्तों, अब हम यहाँ पे बात करते हैं कि अगर हम अपना मिठाई का बिजनेस स्टार्ट करने की सोच रहे हैं, sweet Shop स्टार्ट करने की सोच रहे हैं, तो हमारे लिए सबसे अच्छी बेस्ट लोकेशन क्या रहेगी। दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा लोकेशन का बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। अगर आप बहुत अच्छी मिठाई बनाते हैं, सब कुछ अच्छा है, आपके पास किसी चीज़ की कमी नहीं है, लेकिन अगर आपने सही लोकेशन पर अपनी मिठाई की दुकान ओपन नहीं की तो वहाँ पे चलने के बहुत कम चांस रहेंगे, बल्कि यहाँ पर आपको नुकसान भी हो जाएगा। तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि आप सबसे पहले लोकेशन का सिलेक्शन करें, ऐसी जगह पे आपको अपनी शॉप ओपन करनी है जहाँ पर सबसे ज़्यादा चल सके। तो मैं आपको बताना चाहूँगा यहाँ पर आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है। अगर आप अपनी मिठाई की शॉप ओपन करने की सोच रहे हैं तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि ऐसी जगह पर ओपन करें जहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा फुटफॉल आती हो, यानी कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग आते जाते रहते हों, मेन रोड हो, रोड के पास हो, ऐसा एरिया में आप अपनी मिठाई की शॉप ओपन करते तो ज़्यादा चलेगी। साथ ही साथ अगर आपके मिठाई की शॉप के पास में रेलवे स्टेशन या बस स्टैंड है तो वहाँ पर भी और भी ज़्यादा चांस रहते हैं चलने के। या फिर आप ऐसी जगह पे ओपन करें जहाँ पर अगर आपके, जैसे मान लीजिए मैं ही कहीं पे जा रहा हूँ या आप कहीं पे जा रहे हैं, ठीक है, किसी घर पे जा रहे हैं और रास्ते में आपको मिठाई लेनी है, अगर आपको कहीं रास्ते में जो है रोड के ऊपर कोई दुकान दिख गई मेन रोड के ऊपर, तो, तो आप मिठाई ले लेंगे और किसी के घर पे चले जाएंगे देने के लिए। लेकिन अगर रोड पर दुकान नहीं है और वो गली में दुकान है तो आपको कैसे दिखेगी, आप कैसे वहाँ से मिठाई ले पाएंगे। तो यहाँ पे सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि जो भी आप अपनी मिठाई की दुकान कर रहे हैं वो ऐसी जगह पे करें जहाँ पर मेन मार्केट हो, जहाँ से लोग निकलते हो। तो सबसे बढ़िया जगह है सबसे पहली कि आप बस स्टैंड के पास कर सकते हैं, रेलवे स्टेशन के पास कर सकते हैं या फिर किसी मेन मार्केट में कर सकते हैं। तो अगर आप इनमें से किसी भी जगहों पर, ऐसी जगहों पर अपनी शॉप ओपन करते हैं जहाँ पर लोग ज़्यादा आते जाते हैं, तो वहाँ पर चलने के चांस ज़्यादा रहेंगे। दोस्तों हमारा नेक्स्ट पॉइंट है गूगल मैप। आपको अपनी शॉप को गूगल मैप के ऊपर लिस्टेड करवा लेना है, रजिस्टर्ड कर लेना है। इसमें आपको क्या करना होगा, अपने जो भी आपकी दुकान जहाँ पर होगी वहाँ पर जाके आपको अपनी शॉप की लोकेशन डालनी होगी, ठीक है। आप अपनी लाइव लोकेशन वहाँ पे सेव कर सकते हैं, साथ ही साथ अपनी दुकान के फोटो और अपनी दुकान का एड्रेस और जितने भी कॉन्टैक्ट नंबर है वो डाल सकते हैं, ठीक है। और जो जो आप सर्विस दे रहे हैं, यानी किस टाइप की आप मिठाइयाँ बना रहे हैं, वो भी आप डाल सकते हैं। इससे ये होगा जब भी कोई नेट के ऊपर ऑनलाइन सर्च करेगा गूगल के ऊपर जाके कि नियरेस्ट sweet सेंटर या फिर sweet Shop, तो फिर उसमें आपकी शॉप लिस्टेड आएगी, तो यहाँ पर आपकी शॉप दिख जाएगी, तो वो जो पर्सन है वो आपसे कांटेक्ट कर सकता है। तो ये आपका बिजनेस बढ़ाने के लिए बहुत अच्छा पॉइंट है। आप गूगल मैप के ऊपर भी रजिस्टर्ड कर सकते हैं। इसके बाद में हम बात करते हैं एरिया। अगर आप अपनी शॉप ओपन करने की सोच रहे हैं तो हमें कम से कम कितने एरिया की यहाँ पर जरूरत पड़ेगी, तो मैं आपको बताना चाहूँगा यहाँ पर आपको कम से कम सौ से दो सौ स्क्वायर फीट एरिया की जरूरत पड़ेगी। दोस्तों अब हम बात करते हैं यहाँ पर इन्वेस्टमेंट, हमारा यहाँ पर कितना इन्वेस्टमेंट होगा अगर हम मिठाई की शॉप ओपन कर रहे हैं। तो मैं आपको बताना चाहूँगा यहाँ पर आपका पचास हज़ार रुपये से लेके एक लाख रुपए का इन्वेस्टमेंट होगा कम से कम। अगर आप देखें तो यहाँ पर आपका पचास हज़ार से एक लाख रुपए का खर्चा आएगा।
बात
करते हैं शॉप इंटीरियर। हमारी शॉप का इंटीरियर कैसा हो तो मैं आपको बताना चाहूँगा आपको रैक बनवाना होंगे, वो भी एक अच्छे स्टैंडर्ड का रैक बनवाना होगा, उसमें कांच का यूज़ ज़्यादा करना होगा जिससे कि उस पर मिठाई आप रखें तो वो अच्छे दिख सके। साथ ही साथ आपको एक काउंटर बनवाना होगा और इसमें आपको एक टेबल और चेयर भी चाहिए होगी। टेबल का यूज़ इसलिए और चेयर का यूज़ इसलिए कि लोग अगर आपके यहाँ बैठ के मिठाई खाते हैं तो वो अच्छे से बैठ के खा सकें, तो आपको टेबल और चेयर की भी यहाँ पे ज़रूरत पड़ेगी। साथ ही साथ आपकी जो अपनी दुकान है उसका जो है आपको कलरफुल पेंट करवाना होगा। साथ ही साथ एक चीज़ के ऊपर ज़्यादा आपको फोकस करना होगा, जो आपका दुकान का फ्रंट साइड है, जो आगे का साइड है, वो देखने में बहुत ज़्यादा अच्छा लगना चाहिए, आकर्षक लगना चाहिए। हम बात करते हैं यहाँ पर प्रॉफिट, हमें अपनी शॉप के ऊपर कितना प्रॉफिट होगा, तो मैं आपको बताना चाहूँगा ये डिपेंड करता है मिठाई की खरीदी के ऊपर, यानी कि कितनी ज़्यादा मिठाई आपकी बिकती है, जितनी ज़्यादा बिकेगी उतनी ज़्यादा आपको प्रॉफिट होगा।
दोस्तों
लेकिन अगर हम एवरेज देखें तो आप महीने के यहाँ पर कम से कम भी अगर करते हैं तो पच्चीस से तीस हज़ार रुपये महीना आसानी से हम यहाँ पे कमा सकते हैं। इसके बाद में हम बात करते हैं वर्कर या फिर कारीगर, हमें यहाँ पे कितने कारीगर की ज़रूरत पड़ेगी, तो मैं आपको बताना चाहूँगा यहाँ पर आपको एक से दो कारीगर की ज़रूरत पड़ेगी और साथ में एक हलवाई की भी ज़रूरत पड़ेगी।
दोस्तों।
तो अगर हम बात करें यहाँ पर मार्केटिंग की कि अगर हम अपना बिजनेस स्टार्ट करने की सोच रहे हैं तो उसके बाद जब हम अपना बिजनेस स्टार्ट करेंगे तो हमारे पास कस्टमर कैसे आएंगे, तो यहाँ पर आपको मार्केटिंग करनी होगी। मार्केटिंग के लिए आप पैम्पलेट छपा सकते हैं, लीफलेट छपा सकते हैं, बैनर बनवा सकते हैं, साथ ही साथ आप न्यूज़पेपर में भी ऐड दे सकते हैं और इसके साथ ही साथ आप सोशल मीडिया पे भी दे सकते हैं।
और इसके साथ ही साथ आप जो है इसमें एक ऐसा काम भी कर सकते हैं, यहाँ पर जो आप अपना मिठाई का डिब्बा छपाएंगे जिसके अंदर मिठाई रख के देंगे तो उसके ऊपर भी अपनी शॉप का प्रिंट करवा लेना है। इससे क्या होगा, जस्ट घर में भी वो मिठाई जाएगी, जहाँ पर भी वो मिठाई जाएगी तो लोग डिब्बा देख के पहचान जाएंगे इससे। और इसमें जब आपकी दुकान का नाम लिखा होगा तो इससे आपकी मार्केटिंग ही होगी। और साथ ही साथ आप ऐसा भी कर सकते हैं, जो आप कैरी बैग यूज़ कर रहे हैं जिसके अंदर मिठाई का डिब्बा रख के दे रहे हैं, उसके ऊपर भी आप अपनी शॉप का प्रिंट करवा सकते हैं नाम। तो इससे क्या होगा, इससे भी आपकी ऑटोमेटिक मार्केटिंग भी होती जाएगी। साथ ही साथ कस्टमर को आराम भी रहेगी, कस्टमर को एक बैग मिल जाएगा सामान रखने के लिए, और जहाँ जहाँ वो बैग जाएगा वहाँ वहाँ आपके शॉप की मार्केटिंग भी ऑटोमेटिक होती जाएगी। अब हम इसके बाद में बात करते हैं कि हमें यहाँ पर कौन कौन से लाइसेंस की ज़रूरत पड़ेगी या हमें कहाँ कहाँ रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा अपनी शॉप को स्टार्ट करते टाइम। दोस्तों यहाँ पर आपको शॉप टैक्स लाइसेंस की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आप कोई भी अपनी शॉप के ऊपर बिजनेस स्टार्ट करते हैं तो बिजनेस को स्टार्ट करते टाइम आपको शॉप एक्ट लाइसेंस की ज़रूरत पड़ती है। दोस्तों आपको यहाँ पर F S S A I में रजिस्ट्रेशन करवाना होगा, क्योंकि आप खाने पीने की चीज़ें बेच रहे हैं तो खाने पीने की जितनी भी आपकी चीज़ें उन सबकी गुणवत्ता चेक करके F S S A I आपको यहाँ पर लाइसेंस प्रोवाइड करता है। तो आपको यहाँ पर एफ एस एस I में भी रजिस्ट्रेशन करवाना होगा।
दोस्तों।
यहाँ पर आपको ट्रेड लाइसेंस भी लेना होगा। किसी भी व्यापार को शुरू करने के लिए ट्रेड लाइसेंस लेना जरूरी होता है। दोस्तों क्योंकि आप यहाँ पे सामान बेचेंगे तो फिर आपको यहाँ पर जीएसटी नंबर भी लेना होगा। जीएसटी नंबर आपको जब आप अपना कर सबमिट करते हैं तो यहाँ पर जीएसटी नंबर से आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है। साथ ही साथ आपको यहाँ पर फायर का एनओसी भी लेना होगा। फायर में जो भी जैसे जो फायर का डिपार्टमेंट होता है उससे जाके आपको वहां से एनओसी भी लेना होगी, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट लेना होगा आपको। इससे क्या होगा, आपका जो भी सारे सर्टिफिकेट आप ले लेंगे, फिर उसके बाद आप अपनी शॉप ओपन करते हैं तो आपकी शॉप आसानी से चलती रहेगी, इसमें आपको कानूनी तौर पे कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। उम्मीद करता हूं कि जो जानकारी मैंने आपको इस वीडियो के अंदर दी वो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। अगर आपको हमारा चैनल अच्छा लग रहा है, इसी तरीके के और वीडियो देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ में बेल आइकन को जरूर दबाइएगा। Thanks for watching my video.